અત્યાર સુધી આપણે ખણાબધા આકારોની સંમીતી જોઈ ગયા आपने जौयू के विवीध आकारोनी मात्र कोई एक चौकां सम्मिती नथी होती केटलाक आकारोनी सम्मिती रेखिक होई छे तो केटलाक नी परीप्रह्मनिय होई छे आउव आपने फरी एकक्षत जोईये अहीं एक पईडू आपेलू छे, जे ब्रह्मन करतू देखाई छे, तेने आपने वच्चे थी दुभागिये, अटले के तेमा आपने व्यास बनाविये, तो अहीं आपने बे सर्खा भाग देखाई छे, एटले के आ पईडानी आकरूती छे, ते रेखिक सम्मीती धरावे छ अवे तेनी साथेज आपने तेना अन्यर व्यास लईए, तो ते पण सम्मीती धरावता देखाई छे, एटले के आ आकरूती ए परीब्रह्मनी ये सम्मीती पण धरावे छे, आ रेखा खंडोंने आपने सम्मीत रेखाओ कहिये छिए, एवीज रिते अन्य एक आपने जोई अहीं पण रेखिक सम्मीती पण देखाई छे, औने परीब्रह्मनी ये सम्मीती पण देखाई छे, आवी रिते फूल छे, तेमा पण आपने आ बन्य प्रकारनी सम्मीती देखाई छे, अन्यक फलना आडा छेद लही आपने, तो केटलाक फलमा पण आ बन्य प्रकारनी सम् सम्मीती बनने देखाय छे तो आउँ आपने आगल जोहिए अहीं एक अलफाबेट एटले के लेटर ए आ पेलो छे तो जोहिए के आ कई सम्मीती धरावे छे तो अहीं आपने जोशू के लेटर ए छे ते रेखिक सम्मीती धरावे छे एटले कि आपने तेने वच्चे थी वालिये तो तेना बे सर्खा भाग देखाई छे आवीज रीते आपने ओ माटे छैने जोईए तो अहीं आपने जोशू कि आ छे आ आक्रूती बन्ने प्रकारणी सम्मीती धरावे छे तो हवे एक नवो अल्फाबेट जोईए शूं आ कोईपण प्रकारणी सम्मीती धरावे छे वीचारो अन्य आउज एक लेटर तम्में आल्फाबेट्स माथी शोधी काटो